साथियों नमस्कार। विशेषकर नींबू के पौधों या नींबू वर्गीय अन्य पौधों में मार्च, अप्रैल और जुलाई से सितंबर के बीच में जिस रोग का प्रकोप अधिक पाया जाता है उनमें से एक है Nimu Ki Titali या सुंडी के नाम से भी इसे जाना जाता है। यदि इसके लक्षणों की बात करें साथियों तो पहले यह काले भूरे रंग की होती है, ऐसा लगता है जैसे पत्तों पर चिड़िया ने बीट कर दी हो, जिसका मुख्य भोजन पौधे की नई आ रही कोमल पत्तियां होती है।
हाँ। हाँ, ये इनका भोजन है। ये भी
यदि आप ध्यान से देखेंगे तो सुबह या शाम के समय ये पत्ते के ऊपर आपको दिख जाएगी आराम से।
ये इनका भोजन है। ये भी
और समय रहते इसका यदि इलाज नहीं किया गया तो ये अपनी प्रौढ़ावस्था में इस तरह की बड़ी होकर हरे रंग में बदल जाती है और पौधे की पत्तियों को अधिक तेज़ी से सफाया करने लगती है, उन्हें खाने लगती है और केवल टहनियाँ ही शेष रह जाती है।
हाँ, ये इनका भोजन है।
साथियों, विषय विशेषज्ञों ने पाया है कि यह कीट दिन में अर्थात 24 घंटे में 5 से 6 ग्राम तक पत्तियों को खा जाता है।
ये भी जी। ये इनका भोजन है।
साथियों, आपको ये बड़ी कम मात्रा लग रही होगी, लेकिन कभी ट्राई करके देखिएगा और पत्तियों का वजन करके देखिएगा कि पाँच से छः ग्राम में पाँच से छः ग्राम में कितनी पत्तियां तुल जाती है।
ये भी जी।
ये उन सब को खा जाती है एक दिन में एक कीट। और सोचो जब इनकी कई मात्रा में आपके बागों में इसका प्रकोप होगा तो दो चार दिन में यदि आपने ध्यान नहीं दिया तो पूरा बाग ही साफ चट कर दिया होगा। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं साथियों, यदि पौधों पर पत्ते नहीं होंगे तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होगी और जब ये फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण नहीं होता है तो पौधे अपना भोजन नहीं बना पाते हैं और पौधों की स्वस्थ बढ़वार नहीं हो पाती है। साथ ही इन कीटों के द्वारा की गई बीट यानी मल से अन्य कीट भी आकर्षित होते हैं और उससे कैंकर आदि अन्य रोगों के होने की भी संभावनाएं बढ़ जाती है। अतः साथियों, आइए अब जानते हैं विषय विशेषज्ञों द्वारा सुझाए गए कुछ उपायों के बारे में। तो साथियों, प्रथम यदि इसके यांत्रिक उपायों की बात करें तो यदि आपको लगता है दो पांच पौधों में ही यह कहीं आपको दिख रहे हैं कीट, तो आप उन्हें पत्तों के साथ में तोड़कर मिट्टी में दबा दें या उन्हें मार दें। और यदि इसका प्रकोप आपको ज़्यादा दिखाई देता है तो फिर आपको रासायनिक उपायों की ज़रूरत रहती है। और जो विशेष विशेषज्ञों ने इसके रासायनिक उपायों को सुझाया है वो इस तरीके से आपको इसका प्रबंधन करना है। पहला तो ये साथियों कि यदि इसकी प्रारंभिक अवस्था है यानी अंडों से थोड़ी सी बड़ी साइज में जब ये हो जाते हैं या फिर बिल्कुल काले रंग में भूरे रंग में छोटी अवस्था जब होती है तो एक दवाई का आपको इसके ऊपर स्प्रे करना है जिसे इमिडाक्लोप्रिड के नाम से जाना जाता है, जो कि आपको आधा एम एल से एक एम एल यानी zero point five M L to one M L प्रति लीटर पानी की दर से छिड़काव करना है। और जहाँ तक हो सके साथियों कुछ अच्छी ब्रांडेड कंपनी की लें, जैसे कि बायर की कॉन्फिडोर के नाम से आती है ये इमिडाक्लोप्रिड। यदि साथियों रोग की दूसरी अवस्था यानी कि इसकी जो बीज की अवस्था होती है जिसमें कि ये जो काले कीट होते हैं ये थोड़ी बड़ी साइज में हो जाते हैं, जो बीट नुमा डाईमिथोएट के नाम से एक दवाई आती है थर्टी ई सी, तीस ई सी डाईमिथोएट तीस ई सी, जिसे कि दो एम एल प्रति लीटर पानी की दर से मिलाकर स्प्रे करना है। ये भी मार्केट में अलग-अलग नामों से मिलती है, रोगोर के नाम से भी मिलती है और टाटा कंपनी की टाफगोर के नाम से भी मिलती है। तो देख लीजिएगा साथियों, अच्छी ब्रांड की आप दवा यूज़ में लें। और यदि साथियों इसकी बढ़ती हुई अवस्था है, यानी जब ये हरे रंग की कीट में बदल जाती है, तो फिर आपको थोड़ी सी ज़्यादा असरकारक दवाई काम में लेनी है, जो कि प्रोफेक्स सुपर के नाम से मार्केट में मिलती है। इसमें प्रोफेनोफॉस चालीस प्रतिशत और साइपरमेथ्रिन चार प्रतिशत होता है। इसकी दो एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से मिलाकर अच्छे से स्प्रे कर दीजिए और इसे आप ऑब्जर्वेशन में रखिए, निरीक्षण में रखिए। यदि कंट्रोल में प्रकोप दिखाई देता है तो ठीक है, वरना दोबारा इसी शेड्यूल को आप पंद्रह से बीस दिन के बाद दोहरा सकते हैं। तो धन्यवाद साथियों, यदि जानकारी आपको लगता है किसी अन्य किसान साथी के लिए भी लाभदायक हो सकती है तो इस वीडियो को आप साझा करें। चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं जल्द ही अगले वीडियो में साथियों, फिर किसी अन्य विषय के साथ। तब तक के लिए सर्वे जना सुजना भवन्तु, सर्वे सुजना सुखिना भवन्तु, स्वस्ति।